हराओ आवरवान आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में आज हम इंडियन पॉलिटी का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक इलेक्शन कमीशन के बारे में डिस्कुस करेंगे यह इलेक्शन कमीशन कम्प्लीट करंट अपडेटेड है अभी 2023 तक इसमें जो भी करंट के अपडेट सायों सब एड किये हुए है तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं इलेक्शन कमीशन का होता क्या है रोल क्या है तो इले Action Commission एक Constitutional Body है, यह एक सम्मिधानिक निकाय है, सम्मिधानिक निकाय से तात पर यह है कि निर्वाचन आयोग को हमारे सम्मिधान में ही लिखा गया था, यह सम्मिधान में लिखा हुआ है, स्वायत निकाय है, इसका मतलब है कि अपने decisions freely ले सकता है, यह फ्री बोडी है, यह एक अर्धिन्याईक निकाय है, अर्थात निर्वाचन आयोग प्रशासनिक सलहकारी अर्धिन्याईक संस्था के रूप में कारिये करता है, अब देखते हैं अगर हम निर्वाचन आयोग का गठन कब किया गया, तो निर्वाचन आयोग का गठन पच्चिस जन्वरी 1950 को किया ग पूर्व समीधान 26 जनवरी 1950 को भारत में पूंटेया लागूआ उससे एक दिन पूर्व 25 जनवरी 1950 को निर्वाचन आयोग का गठन किया गया इस 25 जनवरी को यादकार बनाने के लिए इसे मद्दाता दीवस के रूप में तथा 1950 को ट्रॉल फ्री नंबर के रूप में यूज किया जाता है आगे अगर हम देखते हैं कि निर्वाचन आयोग में कितने सदश्य होगी इसके संदश्य क्या होगी क्या इसका समीधान में वर्णन किया गया है नहीं यह समीधान में कहीं नहीं लिखा गया है कि इसकी संदश्य में कितने मेंबर होंगे इसलिए इसकी संसा के रूप में कार्य करती थे उस समय मुख्य निर्वाचन आयुक ते ही एक सदस्य हुआ करता था उसके बाद 16 अक्टोबर 1989 से जब राजीव गांदी की सरकार आई थी उन्होंने मतदान की आयू 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी थी तो सरकार के कार्य के बूज को कम करन के लिए उन्होंने निर्वाचन आयुक को बहु सदस्य संस्ता के रूप में बना दिया था उसके बाद फिर से इसके अंदर बदला हुआ और दो जन्वरी 1990 को इसे पुनहें एक सदस्य संस्ता बना दिया गया बाद में एक उक्टोबर 1903 में को एक अध्याधिश जारी हु जिसमें निर्वाचन आयुक बहु सदस्य संस्ता के रूप में बना दिया गया और तब से यह वर्तमान तक बहु सदस्य संस्ता के रूप में कारिय कर रहा है वर्तमान में अगर हम स्तिती देखते हैं तो इसके अंदर कुल सदस्य तीन यानि एक मुख्य निर्वाचन और दो अन्य चुनाव आयुक्त होंगे मुख्य निर्वाचन आयुक्त की अगर हम बात करते हैं इससे रिलेटेड इंपोर्टेंट फैक्ट्स की फर्स्ट C.E.C. कौन थे तो वो सुकुमार सैन थे जिनका सरवादिक लंबा कारेकाल था प्रतम महिला C.E.C. मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थी वी-म रमा देवी थी वर्तमान मुख्य चुनाव आयुक्त दो हजार तेईस में कौन है तो पच्चिसवे है राजीव कुमार और ऐसे कौन से C.E.C. थे मुख्य चुनाव आयुक्त थे जिन्होंने पदपर रहते हुए त्याग पत्र दिया तो वे नगेंदर सिंग्व अशोक लवासा जी थे अब अगर हम देखते हैं क्या इन सदश्यों के अलावा भी इसके अंदर और सदश्य बनाई जा सकते हैं तो जी हाँ इसमें और सदश्य आउशक्ता पढ़ने पर एड किये जा सकते हैं जैसे प्रादेशिक आयुक्तों की नियुक्ती की जा सकती है जन्गना आयुक्ती की जा सकती है लेकिन आउशक्ता पढ़ने पर अगर हम देखते हैं कि अभी जब यही नियुक्ति है वो चर्चा का विशय क्यों बनी रही थी जब राजीव कुमार जी का नियुक्ति की गई थी तो रास्पति से यह प्रशन पूछा गया था कि 24 घंटे के अंतरगत ही राजीव कुमार जी का नियुक्ति की प्रक्रिया के तहट की गई है तब सुप्रीम कोर्ट ने संतुष्ट जवाब प्राप्त नहीं होने पर एक निर्ण ने दिया है अभी तो देखिए सबसे पहले चर्चा नियुक्ति की जो प्रक्रिया थी पहले राश्पति द्वारा संसत के द्वारा जो विधी बनाई जाती थी उसी के तहट राजीव कुमार का निर्वाचन हुआ था लेकिन जब इस पर सवाल कड़े हुए तब सुप्रीम कोट ने एक निर्ण ने दिया कि अब राश्पति द्वारा समीति ही की सलहा पर ही CEC की नियुक्ति की जाएगी इस समीति के अंदर कोन-कोन सदश्य होंगे एक भारत के प्रधान मंत्री जी होंगे लोकसभा में विपक्ष का नेता होगा एंड भारत के मुखे नाईधी CGI होंगे ये बहुत important questions है साथियों ये अभी current updated question है आपसे प्रश्ण पूछा जाएगा रास्टपति द्वारा मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति के लिए सलहा देने के लिए जो समीती है उसके सदश्य कौन-कौन होंगे पहला option आपको देंगे PM, विपक्ष का नेता, CGI और fourth option कुछ भी add कर सकते हैं तो कौन नहीं है सदश्य कौन नहीं है इस तरह से प्रश्ण पूछा जा सकता है आपसे ध्यान रखना PM, CGI और विपक्ष का नेता लोगसबा में विपक्ष का नेता तो इस तरह से हम निर्वाचन आयोग के बारे में देखेंगे आगे अगर हम देखते हैं निर्वाचन आयोग के अंदर महत्यपूर्ण अनुच्छीद कौन सा है आर्टिकल कौन सा है तो हम देखते हैं निर्वाचन आयोग के महत्यपूर्ण अनुच्छीद 324 से लेकर 324 तक निर्वाचन आयोग के अंदर अनुच्छेदों का अध्यम किया जाता है लेकिन जो सबसे important अनुच्छेद है वो है 324 अगर हम 324 अकेले को भी पढ़ लेते हैं तो हमारा काम निकल सकता है exam point of view से तो देखिए इसको याद करने के लिए बहुत simple way है सबसे पहले अगर आप कहीं interview में जाते हैं तो आपसे क्या पूछा जाता है why you are preferring this job कि आप इस जोब को अपने क्यों चुनाए क्या reason है क्या काम है किस काम को करने के लिए आप इस जोब को चूज कर रहे हैं तो वैसे ही समविधान के अंदर लिखा हुआ है कि निर्वाचन आयोग को किस कारे के लिए नियुक्त किया गया किस कारे के लिए बनाया गया समविधान में किस कारे कौन सा कारे करने के लिए निर्वाचन आयोग को लिखा गया तो सबसे पहला पहला क्या तीन सो चौविस एक के अंदर एक से लेकर छे अनुच्छेद हैं पहले अनुच्छेद में इसके एक काम बताया गया है दूसरे अनुच्छेद में फिर नियुक्ती बताई गया है कि कितने लोगों को नियुक्त किया जाएगा तीसरे अनुच्छे कि अलावा चोता कुन आया उसके बारे में बताया जाएगा पांच वा पांच वे में अगर हम देखते हैं पांच वे पी से भी पांच और पदावधी ये भी पैसे ही साट है तो पदावधी के बारे में बताया गया है चेह के अंदर हम देखते हैं तो करमचारी व्रंद के बारे में बताए गया है तो पहले अगर हम देखते हैं अनुच्छे 321 में किसके बारे में बताए गया है कारी के बारे में किया कारी करेगा ये तो सबसे पहरे ये चार चुनाव करवाएगा चार चुनाव किस किस के करवाएगा एक संसद के विधान मंडल के रास्टपती के और पीम के ये कॉशन पूचा जा सकता है कि निर्वाचन आयोग किन किन की निर्वाचन करवाता है तो संसद विधान मंडल MP, MLA, PM and President इन चारों के इलेक्षन में पार्टिसिपेट करता है निर्वाचन आयोग, ये धियान रखना पंचायत चुनाव और निगम चुनाव के लिए निर्वाचन आयोग का कोई रोल नहीं होता है, उसके लिए अलग से राज निर्वाचन आयोग गठित किया गया है फिर अगर हम देखते ह इसके कारे क्या है यह निर्वाचनों का अधिक्षन करेगा निर्देशन करेगा नियंतन करेगा और निर्वाचक नामावली तयार करेगा इसके अतरित्य चुनाव न्यायाधी करन का भी इसमें उल्लेक था जो कि 19. समीधान चंचोदंवरा अटा दिया गया अगर नेक्स नियुक्ति पहले रास्टपती द्वारा संसत द्वारा बनाई गई विदी के तहट दी जाती थी वर्तुमान में इसके सदश्य पी एम सीजेयाई एंड लोग सभा में विपक्ष का नेता होगा तो पहला हमने पड़ा कार्य कार्य चार्च उनाव कराएगा अधिक्षन करे तीसरा घर हम बात करते हैं तीन सदश्य हो गए हैं तीन सदश्यों में यह बताएंगे कि निर्वाचन आयुक्ति के अध्यक्षता कोन करेगा अध्यक्षता जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त होगा वही मुख्य निर्वाचन आयुक्ति ही निर्वाचन आयुक्ति के अध रास्पति निर्वाचन आयोग के परामर्च के द्वारा प्रादिशिक आयुक्तों की नियुक्ति करेगा। से ये बहुत बार कशन पूचा जाता है कि किस तरह से मुख्य चुनाव आयुक्त को हटाया जाता है। पूचा जाता है तो इसे अच्छे से ध्यान रखना। पदावदी की अगर हम बात करते हैं तो पदावदी कितनी होगी चै वर्ष होगी या 65 वर्ष जो भी पहले हो इन दोनों में से वही होगी। नेक्स अगर हम 326 की बात करते हैं तो निर्वाचन आयोग के अनुरोद पर रास्पति या राज्यपाल करमचारी वरंद उपलब्द करवाएगा। यानि इसके अंदर करमचारी वरंद की बात की गई है। देखो इनके की पॉइंट्स अगर हम याद कर लेते हैं तो हमें complete आर्टिकल्स याद हो जाते हैं। क्योंकि हमारे एक्जाम के अंदर complete line लिखी हुई आती है और पूछता है कौन से अनुच्छत से related है इसमें क्या बताया गया है। तो जो key point है अगर हम उसको ध्यान रख लेते हैं तो हम उससे अपना question correct कर सकते हैं। तो पहला काम बताएगा किस-किस का चुनाव कराएगा संसर विदान मंदल रासपती और पीम। फिर बाद में संख्या संख्या दिखते हैं 1 प्लस 2 होगी और नियूक्ती रासपती द्वारा होगी। मुखित चुनाव आयूक्ती ही अध्यक्ष होगा। रासपती के परामर्श पर प्रादिशिक आयूक्तों के नियूक्ती होगी। सेव शर्तों में अलापकरी परिवर्तन नहीं होगा। उच्चे तम्यायले के सामान अठाया जाएगा। और अन्य आयूक्तों को CEC की सलाह पर इठाया जाएगा। 6 वर्ष या 65 वर्ष जो पहले हो, और करमचारी रंद उपलब्द कराएगे। आगे हम बात करते हैं निर्वाचन आयूक्ती शक्तियों के बारे में और इसके कारी के बारे में। तो हम देखते हैं निर वाचन-ायूक्ती वै कारे, तो देखिये नि ये स्वायत्ति निकाय है यानि अपने डिसीजन्स खुद ले सकता है प्रिशाशनिक निकाय है अर्धिन्याईक निकाय है अखिल भार के संस्ता के रूप में कारी करता है अगर हम देखते हैं निर्वाचन आयोग निर्वाचन आयोग का सबसे महत्योपूर्ण काम है भूभा आयोग अधिनियम उसके आधार पर वो भूबाग का निर्धारन करेगा अर्था किस राज्जी को कितनी सीट्स अलोट होनी चाहिए ये कौन डिसाइड करता है निर्वाचन आयोग तो समय समय पर इस चार अभी तक चार परिसीमन आयोग बनाए गए हैं 1952, 1962, 1972 और 2002 2002 कुल्दीप सिंग की अधिक्ष्टा में बनाए गया तो सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या है संसत के परिसीमन आयोग अधिनियम के अधार पर समस्त भारत के निर्वाचन छेत्रों के भूबाग का निर्धारन करना कितने यानि यह क्या करता है भूबाग का निर्धारन करता ह किसके अकॉर्डिंग परिसीमन आयोग अधिनियम के अकॉर्डिंग कितने बनाए गया है चार उनिस सो बावन बासट बहतरों दो हजार दो इसके अतरिक ती इसके इंपॉर्टेंट काम क्या है यह निर्वाचक तित्थी समय सांडनी निर्वाचक नामावली तैयार करता है रास्टपती को सलहा दे सकता है मैंने कहा था कि निर्वाचन आयोग एक सलाकारी संसता के रूप में कारी करता है तो सलहा क्या क्या दे सकता है देखो ये रास्टपती को सलहा दे सकता है संसत सदश्यों के निरहरता से संबन देखो ये राज्यपाल को सलहा दे सकता है विधान परिशत के सदश्यों की सलहा से सम्मन्दित तो निर्वाचन आयोग संसर सदश्यों की निरहरता से सम्मन्दित रास्टपति को सलहा देगा और राज्यपाल को विधान परिशत के सदश्यों की निरहरता से सम्मन्दित सलहा देगा इसके अतरिक्त ये आचार सहींता लागू कर सकता है इसके अतरिक्त ये रास्टपती को रास्टपती शाशन के समय सला दे सकता है कि एक वर्ष बाद चुनाव करवाए जाए या नहीं करवाए जाए ये अगर कहीं निर्वाचन के अंदर लूट फसाद कुछ भी विवाद हो जाता है तो जहांच अधिकारी न्यूक्त कर सकता है अगर ज्यादा एनियमित्त हो जाती है लूट हिंसा रिंगिंग तो रद कर सकता है चुनाओ को इसके अतरिक्त जो सबसे इंपॉर्टेंट निर्वाचन आयोग का कारिय है जो कि अभी बर्निंग कॉशन बना गया हुआ है राजनितिक दलो को मानिता प्रदान करना ये वर्तमान करिंट का चर्चा का विशे है क्यों क्योंकि अभी रास्ट्रे दलो जो की निश्किय रास्ट्रे दल थी उनकी मानिता रद कर दी गई है पहले आम आदमी पार्टी के बाद नो रास्ट्रे दल थे और अब छे रास्ट्रे दल रह गए हैं तो जो निश्किय द उन्हें उनकी मानिता निर्वाचन आयोग के दोरा रद्द कर दी गई है इसलिए यह भी चर्चा का विशय बना हुआ है तो पूछा जा सकता है राजनितिक दलों को मानिता प्रदान कों करता है तो निर्वाचन आयोग करता है अब हम देखेंगे कौन-कौन से दल राष्ट् दरजा प्राप्त हो यानि यह हमारी जो महत्वपून पार्टीज होती है भारत की वो राष्ट्रे दल में शामिल की जाती है आम भाशा में बोले तो आफ फेमस पार्टीज तो इसके लिए हमें राष्ट्रे दल कौन होगा कौन राष्ट्रे दल बन सकता है किस तरीके से ब पूशित करेंगे राज्य दल जो कुछ छेत्रे राज्यों तक ही सीमित रह जाए वो राज्य दल कहलाते हैं अब देखो रास्ट्रे दलों की माननिता निर्वाचन आयोक कब प्रदान करेगा तो इसके लिए कुछ फॉर्मूला है पहले तो दो तीनों को रास्ट्रे दल बना परसेंट मिल जाए उसके साथ ही किसी राज्य या राज्यो से लोकसभा में चार सीटे मिल जाए मतलब कि लोकसभा विदान सभा चुना हुए उसमें ये तो चार सीटे मिल गए 4 प्लस 6 परसेंट वैद्य मतों का कितना मिल जाए 6 परसेंट साथ में उसको कितनी सीट अगर हो जाता है complete तो राश्टी दल समझा जाएगा तो ट्रिक क्या हुई 464 इस तरह से याद रहे जाएगा लोगसभा फोर क्या है लोगसभा विदानसभा में सीट्स हैं 6% क्या है वैद्यमतु का परसंटेज हैं कितने वोट्स मिलेंगे उसके बाद लोगसभा में कितनी सीटे मिलनी चाहिए राज्जो में 4 सीटे 4, 6, 4 नेक्स अगर ये नहीं प्राप्ट करें अगर और किस तरीके से भी बन सकता है कि राज्जों में लोगसभा में 4 सीटे मिल जाए या तो उसे कितनी सीटे लोग सबा में 4-6-4 के अलावा लोग सबा में 2% सीट और ये 2% सीटे कहां से आनी चाहिए तीन अलग अलग राज्यों से आनी चाहिए पहला था 4-6-4 का सेकंड है 2% और 3 यानि कि 2% सीटे 3 विभिन राज्यों से हो चोथा कहा है कम से कम 4 राज्यों में राज्य पार्टी का दर्जा मिल जाए तो अभी जब आप आदमी पार्टी आप पार्टी वनी थी तो उसे 12% के सीट अवेलेबल हुई थी इसलिए उसे आम आदमी पार्टी का दर्जा मिल गया तो हमने यह आप से पूछा जाएगा 2% and 3 फिर लास्ट में 4 याद हो जाएगा इसी तरीके से राज्य दल राज्य दल कम पूछा जाता है पर फिर भी हमें याद होना चाहिए कि विधान सभा चुनाओं में वैद्य मतों का 6% और 2 सीट कि दो बार तो हम विधान सभा चुनाओं के बारे में बात करेंगे दो बा दोगा और कितने सीट साथ में 2 सीट वहां पे 4 सीटे थी यहां पे 2 सीट है आम चुनाओं में या फिर विधान सभा आम चुनाओं में 3% या 3 सीट जो भी जादा हो थार्ड है लोग सभा में 6% सीट प्लस 1 सीट फोर्थ है लोग सभा की 25 सीट में से 1 सीट में 25 सीट हो तो 1 स तो 2015 में इसमें शंचोदन किया गया है कि अगर किसी को लोक सभा वे राज्य सभा में 8% वोट मिल जाएंगे तो वो राज्य दल का दर्जाव से प्राप्त हो जाएगा तो इस तरह से राश्ट्रे दल और राज्य दल को याद करना है आपको अगर आगे हम बात करते हैं कि वर अगर किसे लोक सभा में 4 सीटे इसे कितने सीटे मिलिये 5 सीटे और 12% मोट अपने देखा था या तो 2% कितने 4 6 4 का रूल था 2 & 3 का रूल था और 4 राज्यों में राज्य पार्टी का दर्जा था चार ये रूल था तो इसी के साथ आम आदमी पार्टी को क्या मिला 12.9% थी लेकिन अभी ही वर्तमान में जो निश्क्रिय दल थे उन्हें निर्वाचन आयोग के द्वारा उनकी मानिता रद्द कर दी गई है तो पहले 9 पार्टी आउँआ करती थी अक्किल भारती त्रण्मोल कॉंग्रेस, टी-मसी, बहुजन समाज पार्टी बसपा, भारती जन निश्क्रिय पार्टी थी उन्हें हटा दिया गया है, अक्किल भारती त्रण्मोल कॉंग्रेस को हटा दिया, राकमपा को हटा दिया है, भागपा को हटा दिया गया है, ये निश्क्रिय दल थे अब वर्तमान में 6 ही दल रह गया है, यानि पहले कितने थे, 9 रास्ट्रिय अब six ही रह गये हैं आम आदमी पार्टी, NPP नेशनल पीपल्स पार्टी, BJP भार्ती जंता पार्टी, PSP एबसपा बहुजन समाज पार्टी, इंडियन नेशनल कॉंग्रिस and CPIM मार्क्सवादी कम्यूनिस्ट पार्टी इस तरह से हमने निर्वाचन आयोग को complete learn किया है, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करें, चैनल को subscribe करें और इस वीडियो को अपने सभी friends तक share करें, thank you guys